नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं स्टार सेवें टेवी नूज खबर यूपे से प्रयाव राज की है सिचाई विभा की कर्मिचारी की हुई मौत हंडिया थाना चेतर के अंतरगत आने वाले बासू पर चौडागे के पास हंडिया पॉली टेक्निक के सामने नाले में गिरने से एक सिचाई कर्मिचारी की मौत हो गई आपको बता दे कि हंडिया थाना अंतरगत बाला निवासी लक्ष्मी शंकर भारतिय पुत्र स्वर्गे बरम दिन भारतिय उम्र बावन वर्ष सुमवार की शाम लगवग चार से पांच बजे के बीच घर से कुछ जरूरी कारे के लिए हंडिया गए थे रास्ते में लोडते समय उनकी साइकल लड़ खड़ा कर नाले में गिर गई जिससे देगे नाले में जा गिरे सर में चोट लगने वा पानी में डूब रहने की वज़ा से उनकी म्रत्य उखो गए जब सुभा लोगों ने देखा तो इसकी जानकारी कोट वाली हंडिया को दी जिसके बाद घटना की खबर चेत्र में आग की तरह फैल गए घटना स्तल पर लोगों की कतार लग गए इस्थाने लोगों ने बताया कि मृत्तक लक्ष्मी शंकर भारती सिचाई विभाग में टूबल ऑपरेटर के पद पर कारी रह था घटना की जानकारी मिरते की परिवार में को रा मच गया वही पतनी बरंदेवी वा बच्चों का रोडो कर परिम कारवाई करते होई शब को अपने कबजे में लेकर पोस्मादम के लिए भेज दिया गया वही छेत्री लोगों ने एनचाई का विरोत किया और कहा कि हंडिया में अधिकतर सलक दुरगटना एनचाई की लापरवाई से होती है आए दिन कोई ना कोई दुरगटना होत दुरगटना एनचाई की लापरवाई इतनी ज्यादा गया है कि ना तो नालों पर धकन लगाए गये हैं और ना की सड़क के गड़े की मरमत की जारगी है और ना की सड़क के चिररियों को साफ की अचार का गया वही भाजपायूबा मोर्चा के घंडिया मंडल के मंडल अखिल ने बताया कि बगल में ही लगी सीसी टीवी कैमरे में घटना की वारदात कैद हुई गे जिसमें साफ दिख रहा है कि नाले के डखन खोले गोने की वज़ा से यह घटना गुई जिसके जिम्मेदार एनचाई के आलाधिकारी है स्टार सविन टेवी ने उसकी यह झाले के रहा है कि यह झाले के लिपकारी है